हेलो दोस्तों, Avi mak education में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जनरल सायन्स के Most IMP 100 प्रश्न एक साथ एक ही वीडियो में। उसका ये पार्ट नौवां है। इससे पहले 8 पार्ट अपलोड हो चुके हैं, यदि देखना बाकी हो तो देख लीजिएगा। आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है तो अच्छी तरह से देखिएगा, क्योंकि लास्ट में आपका टेस्ट भी लिया जाएगा। इसी वीडियो में से वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो अच्छी तरह से वीडियो देखिए और टेस्ट देके आप अपना नॉलेज भी बढ़ा सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और लास्ट में इसका PDF भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। मानव शरीर क्रिया के महत्वपूर्ण प्रश्न सबसे पहले देखेंगे। मानव शरीर के जो क्वेश्चन है वो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो 20 दांत जो है वो दो बार विकसित होते हैं। छोटा बच्चा होता है उनको जो पहली बार दांत आते हैं वो 20 होते हैं, वो 7 साल की उम्र में वो गिर जाते हैं, उसके बाद फिर से नए आते हैं। तो 20 जो दांत है वो दो बार विकसित होते हैं। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो छोटी आंत में संपन्न होता है। मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? मुख से प्रारंभ होती है। सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? हार्वे ने किया था। पेसमेकर का संबंध किससे है? हृदय से है। पेसमेकर का कार्य है दिल की धड़कन प्रारंभ करना। गति प्रेरक किससे संबंधित है? हृदय से। किनकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्तदाब यानी ब्लड प्रेशर कहते हैं? धमनी। सोते समय रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है? घटता है। मानव रुधिर का पीएच है 7.4 पीएच। मानव रक्त प्लाज्मा में प्रायः पानी की प्रतिशत मात्रा में कितनी भिन्नता होती है? 82 82%, 80 से लेके 82 तक। रक्त में पाई जाने वाली धातु है कौन सी है? लोहा है। रक्त में हीमोग्लोबिन पाया जाता है। हीमोग्लोबिन में क्या होता है? लोहा होता है। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? किडनी में। अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? छोटी आंत से। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टायलिन। पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होती है? एंजाइम की। लार किसके पाचन में सहायक होती है? स्टार्च के।
मानव के आमाशय में अम्ल एक्स उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है, तो एक्स है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? पायरुविक अम्ल का संश्लेषण होता है क्रेब्स चक्र में। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? डायलिसिस कहते हैं। पेप्सिन बदल देता है प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में। पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदल जाते हैं? एमिनो अम्ल में। वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? तो वह है यकृत। पित्त किसके द्वारा पैदा किया जाता है? यकृत के द्वारा। पित्त यानी बाल जमा होता है पित्ताशय में। स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है 120 mm व 80 mm, तो एक अस्सी से लेकर 120 तक होता है। दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप बढ़ जाता है। सामान्य जीवन काल में मनुष्य का हृदय लगभग कितनी बार धड़कता है? दो अरब बार धड़कता है पूरी लाइफ में। मानव शरीर में हृदय का कार्य है पंपिंग स्टेशन की तरह काम करना। रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। हीमोग्लोबिन में होता है लोहा। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है ऑक्सीजन का परिवहन, पूरे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाता है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? आरबीसी का, रेड ब्लड सेल्स का। हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन ले जाना। किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? लोहित कोशिकाएं। जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड सेल्स। लाल रक्त कणिकाएं यानी आरबीसी कहाँ उत्पन्न होती है? अस्थि मज्जा में। किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? प्लीहा को। मनुष्य की लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल कितना होता है? 120 दिन। पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? यकृत।
मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में होता है। लाल रुधिर कणिकाओं का उत्पादन किसके द्वारा होता है? अस्थि मज्जा के द्वारा। उच्च अन्नता पर मानव शरीर में आरबीसी की संख्या बढ़ेगी। सफेद रक्तकण यानी डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य है रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना। मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? इकतीस जोड़ी तंत्रिका निकलती है मेरुदंड से। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? कशेरुक रज्जु में प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र। स्तनधारी किसमें यूरिया बनते हैं? यकृत यानी लीवर में बनते हैं। मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? अवटु ग्रंथि है। मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? यूरोक्रोम के। गुर्दे का कार्यात्मक यूनिट है नेफ्रॉन। किसकी कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडिमा होता है? अवटु ग्रंथि के। एंटीजन यानी प्रतिजन एक ऐसा पदार्थ है जो प्रतिरक्षी के निर्माण को बढ़ावा देता है। मानव शरीर के भीतर खून किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? हिपेरिन की। रुधिर के प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? लिम्फोसाइट के द्वारा। आयोडीन युक्त हार्मोन है थायरोक्सिन। मानव के श्वेत रक्त कणे, कणों यानी कि डब्ल्यूबीसी का व्यास होता है लगभग 0.007 mm। स्वेदन किसके लिए महत्वपूर्ण है? शरीर के तापमान को विनियंत्रित करने के लिए स्वेदन महत्वपूर्ण है। अपोहन यानी कि डायलिसिस का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? वृक्क। सामान्यतः निषेचन होता है गर्भाशय में। एमनियो, एमनियोसेंटोसिस एक तरीका है जो बताता है भ्रूण के लिंग का।
मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है अधिवृक्क ग्रंथि से। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? एड्रीनल ग्रंथि से। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को। मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? पिट्यूटरी ग्रंथि सबसे छोटी है। गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? अल्ट्रासाउंड का। स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है ट्यूबेक्टोमी। भ्रूण के विकास के लिए किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर्ति की जाती है? बीजांडसन द्वारा। गाय और भैंस के थनों में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? ऑक्सीटोसिन। थायराइड ग्रंथि से थायरोक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? TSH। मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तांबा। मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है 36.9 अंश सेल्सियस। एक वयस्क पुरुष के लिए सामान्य हीमोग्लोबिन मात्रा प्रति 100 ml रक्त 14.5 जीएम होता है। किस शारीरिक प्रक्रम से प्रोथ्रोम्बिन का संबंध है? रक्त जमाव से। शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? अवटु यानी थायराइड ग्रंथि। कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है? एड्रीनेलिन। इंसुलिन है एक प्रकार का हार्मोन है। कौन सा पदार्थ मानव शरीर में सबसे अधिक कठोर होता है? दंतवल्क, दांतों का वल्क। किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? बीटा कोशिका से। इंसुलिन उत्पादित होता है पेनक्रियाज द्वारा। ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का CO2 एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को कहते हैं वायु श्वसन। हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में CO2 की मात्रा लगभग कितनी होती है? 4% होती है। हृदय वंचित है ऐच्छिक पेशी से। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? फेफड़ा है।
मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है? तलुए पर। मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक है मेलानिन। कंडरा जोड़ता है, पेशी को हड्डी से जोड़ता है, जिसको टेंडन भी कहा जाता है। मानव शरीर में कौन ग्रंथि ऐसी है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से है? अधिवृक्क ग्रंथि। आदमी के कंठ के किस भाग को अवटु उदर्ध यानी एडम्स एप्पल कहा जाता है? थायराइड उपास्थि को। मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? 1350 ग्राम का होता है। मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि है उरु अस्थि। मुख्यतः इसकी उपस्थिति के कारण मानव शरीर उच्च वायुमंडलीय दाब के अंतर्गत भी बिना कुचला रहता है, कोशिकाओं में तरल की उपस्थिति की वजह से। आंख के रेटिना की परंपरागत कैमरा के किस भाग से तुलना की जा सकती है? फिल्म से। रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? सी ए की। अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं संख्या में बढ़ जाएगी। मनुष्य में सामान्य निरन्न यानी फास्टिंग रुधिर शर्करा स्तर प्रति 100 एम एल रुधिर होती है 80 टू 100 एम जी। मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर है 140 से 180 एम जी। स्तनपायियों में स्वेद ग्रंथियां मूलतः संबंधित है ताप नियमन से। यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्तदाब बढ़ेगा। मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है? दीर्घ अस्थि में। मानव हृदय में कक्ष की संख्या है 4। अब आपकी टेस्ट जो हमने वीडियो देखा उसी में से आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। उससे पहले यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस करें ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत ही देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। सबसे पहले हम टेस्ट देखेंगे, उसके बाद PDF के बारे में भी बताऊंगा।
प्रथम क्वेश्चन है, मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? दूसरा, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तीसरा, हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? और चौथा, मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? चारों के आंसर आपको क्रमशः कमेंट बॉक्स में देने हैं। इस वीडियो की PDF पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में मेरी TELEGRAM चैनल की लिंक है, प्लस WhatsApp ग्रुप की लिंक भी दी हुई है। वहाँ पे जुड़ जाएंगे तो वहाँ पे आपको daily newspaper, daily करंट affair, most time PDF और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट मिलती रहेगी। इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, आप चैनल के नाम पे क्लिक करके वीडियोज़ में जाके सारे वीडियो देख सकते हैं, या फिर प्लेलिस्ट में जाके अलग-अलग विषय के अलग-अलग क्वेश्चन जो है वो भी आप देख सकते हैं। नीचे मेरा नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे ज्वाइन लिखकर WhatsApp कर देंगे तो भी मैं आपको लिंक सेंड कर दूंगा और इसकी PDF आपको वहां पे भी मिल जाएगी। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.